कोरोना वाइरस का प्रकोप एक तरफ तेजी से बढ़ रहा है तो वहीं होस्पिटल से लेकर सरकार तक इसके खिलाफ लड़ाई में मुस्तैदी के साथ खड़ी है इस कोरोना वाइरस के खिलाफ जंग में राजकोट स्थिज जियोती सी एंसी फॉर्म ने एक उधारन पेश किया है ये फॉर्म ने कोरोना वाइरस के मरीजों की मदद के लिए वेंटीलेटर बनाया है सिर्फ इतना ही नहीं फर्म ने ये फैसला किया है कि 1000 वेंटिलेटर वह गुजराज सरकार को मुफ्त में देगी आपको पता दे कि एक वेंटिलेटर की किमत एक लाग रुपई से भी कम है मुझे कुशी है कि वेंटिलेटर बनाने में भी कि गुजरात में हमारे लोकल इंडर्स्ट्रियालिस काम्याब हुए है पूरा उसका सक्तिफाई भी हो गया है और पेशन्ट पर सुबह से सक्सेस्पुली वो काम भी कर रहा है गुजराती वर्ज से धमन इसका मतलब है कि पूरी एर को पंप करते करते उसमें से एर निकलती और उसको गुजराती वड में धमन बोलते हैं तो इस वेंटिलीटर का नाम भी गुजराती नाम दिया है धमन बें के बारे में इतना बताता हूं जो डीतेयल जो है यह प्रेशर कंट्रोल उन्टीयटर यह जो प्रेशली Hinter rhoi के पैसेंट्स को जिसकी जरुषत है जो यह हमारे लिए आज के दिन में वहर है इस पिशलाइज देव और प्रेसर कंट्रोल वेंटीलेटर है उसके लिए बनाया गया है जो एक्यूपमेंट जो साड़े छे लाक रूपिया में जो मिलता है वो हम लोग वन लाक रूपीज लेस देन वन लाक रूपीज में बना पाया है एंड हम लोगों ने हमारी जो राजकोट के जितने भी जो हमारे जो फ्रेंड्स एंड जो ग्रूप से हम लोगों ने मिलके एसा डिसाइड किया है कि 1001 पीस जो है वो हम गुजरात गवर्मेंट को हम लोग यहां पर डॉनेट करेंगे उसके बाद हम बाकी लोगों को ज़रूरी है तो हमारा हर्मोनियम हो उसमें भी धमन आता है और लुहार की भी धमन होती है जहां जीवन है वहाँ धमन सत्मुपे काम करना वाला है और ARDS जो यह कोविड वायस में जिसकी गुंजाई ज्यादा रहती है उसको डिल करने के लिए यह मशीन बिलकुल सेवा करन जीवन प्रधान कने वाला मशीन बना रहेगा ऐसा लग रहा है कि गौर तलब है कि करोना वाइरस के बढ़ते मामलों में देखते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी के आदेश पर 21 दिनों का पूरे देश में लॉकडाउन लागू किया गया है जो 14 एपरिल तक चले है और मौत का आकड़ा भी लगातार बढ़ रहा है मरीजु का इलाज अब भी जारी है ऐसे में धमन वन वेंटिलेटर का निर्मान गुजरात के लोगों को मदद रूप साबित हो सकता है मेक इन इंडिया मेक इन गुजरात की अवधार्णा को साकार किये हुए है ब्यूरर बोउट पुजरात तक